उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायत का चुनाव बिल्कुल करीब आ रहा है। उत्तर प्रदेश के जो नए नवेले प्रत्याशी हैं, उनको तो समझ में ही नहीं आ रहा कि वे करें तो क्या करें। पहली बार चुनाव लड़ना है तो कैसे चुनाव लड़ें, क्या जनता के बीच में क्या ले करके जाएँ कि जनता उनके इर्द गिर्द घूमते फिरते रहे। आज की वीडियो में नए प्रत्याशियों को चुनाव लड़ने से संबंधित कुछ टॉपिक तो बताएँगे ही बताएँगे, लेकिन जो भ्रष्टाचारी प्रधान हैं उनके खिलाफ कार्यवाही कैसे होगी उसके बारे में भी पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली है। अक्सर देखा गया है कि प्रधान जी लोग पैसे निकाल के लाते हैं सड़क बनाने के लिए, पैसे निकाल के लाते हैं नाली बनाने के लिए, पैसे निकाल के आते हैं इंटरलॉकिंग सड़क बनाने के लिए या सीसी रोड बनाने के लिए। लेकिन ज़मीनी स्तर पर जब देखा जाता है तो पाया जाता है कि 500 मीटर सड़क बनानी थी, लेकिन 50 मीटर सड़क बनाई गई और बाकी को पूरे कागज़ में दिखा दिया गया कि हमने 500 मीटर की सड़क बना दिया और बचा हुआ जो पैसा है वो अपने निजी पॉकेट में रख लिया जाता है। ऐसी ही समस्याओं से जूझ रहे लोगों को ये वीडियो राहत देने वाली है। इस वीडियो को आखिरी तक देखेंगे, समझेंगे और comment करके बताएँगे कि कैसा लगा आपको। साथ में आपको मैं वो भी तरीका बताऊंगा कि आप कैसे अपने गांव के प्रधान द्वारा किए गए सभी कार्यों का डाटा देख पाएंगे और कैसे अगर वे अन्याय कर रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं, घोटाला कर रहे हैं तो उस भ्रष्टाचार और घोटाले को रोक पाएंगे, कैसे उनकी सही अधिकारी से शिकायत कर पाएंगे। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे नए प्रत्याशियों को लेकर के। नए प्रत्याशी पहली बार चुनाव लड़ने का सोच रहे हैं तो सबसे पहला सवाल उनके मन में यही आएगा कि इस बार सीट कौन सी आएगी, जनरल आएगी, पिछड़ी आएगी, अनुसूचित आएगी, क्या होगा। तो देखें, अगर जनरल आता है तो सभी लोगों को एक समान मौका मिलेगा चुनाव लड़ने का, और अगर उसके अलावा अनुसूचित सीट आई या पिछड़ी सीट आई तो ये आपके गांव की जनसंख्या पर निर्भर करता है। अगर आपके गांव में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक होगी, पिछड़ी जातियों की संख्या दो चार पाँच परसेंट होगी और सामान्य की संख्या दो चार पाँच परसेंट होगी, तो ये मान के चलिए कि दस बार के चुनाव में एक या दो बार ही पिछड़ी और सामान्य को मौका मिलेगा, बाकी हमेशा सीट अनुसूचित ही रहेगी। इसी तरीके से अगर आपके गांव में अस्सी परसेंट सत्तर परसेंट से ज़्यादा पिछड़ी जाति की आबादी है, बारह परसेंट पंद्रह परसेंट या दस परसेंट बाकी जातियों की आबादी है, तो ज़्यादा बार मौका मिलेगा पिछड़ी जाति के लोगों को चुनाव लड़ने का। तो ऐसे में नए प्रत्याशी इसी दो उदाहरणों से समझ सकते हैं कि उनके गांव में उनके वर्ग के लोगों का क्या अनुपात है, क्या परसेंटेज है, उस हिसाब से रिजर्वेशन का मौका मिलता रहेगा।
खैर, सामान्य जाति के लोगों को चुनाव लड़ने के लिए अलग से नहीं कोई मौका मिलता है। सामान्य जाति में सभी वर्ग के लोग चुनाव लड़ सकते हैं। तो ये तो रहा रिजर्वेशन के बारे में जो आपके दिमाग में हलचल था उसके लिए एक छोटा सा नमूना। लेकिन अगर आप वास्तव में चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आज से लेकर 2025 के अंतिम महीने और 2026 के प्रथम तिमाही के बीच में, यानी 2025 दिसंबर से लेकर 2026 मार्च तक आपके ग्राम प्रधान का चुनाव होना ही होना है। आज से लेकर के तब तक के बीच में 20-22 महीने का वक्त है। अब इस 20-22 महीनों में आप गाँव में कुछ ऐसे सार्वजनिक कार्य करें जिससे गाँव के लोगों को लगे कि आप बेहतर व्यक्ति हैं, आपका व्यवहार अच्छा है, आप हितैषी व्यक्ति हैं, आप लोगों की मदद करते हैं, लोग आपको पसंद करते हैं, आप किसी के साथ पक्षपात वाली बात नहीं करते हैं, आप सबके साथ मिलजुल कर सबकी मदद करते हैं। ऐसी छवि सबसे पहले आपको बनाना है। ज़रूरी नहीं कि आपके पास पैसे हों, धन हो, खर्च करने के लिए आपके पास बहुत सारे पैसे हों या आप बाहुबली हों, तभी आप ऐसी छवि बना सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। देखिए, व्यक्ति का व्यवहार, नमस्ते सलाम, शारीरिक मेहनत करना, उनके सुख दुख में शामिल होना, दो चार मित्रों दोस्तों को लेकर के उनकी किसी सार्वजनिक कार्य में या मांगलिक कार्य में या उनके किसी विषम परिस्थिति में उनकी मदद करना, उनके साथ खड़े रहना, उनके सुख दुख में समय देना, चाहे हॉस्पिटल में समय देना हो, चाहे शादी विवाह में समय देना हो, चाहे किसी अन्य समस्या में समय देना हो, जब आप समय देंगे तब लोग आपको सम्मान भी देंगे, तब लोग आपकी वैल्यू भी समझेंगे, तब लोग आपको अपने घर भी बुलाएँगे, तब लोग आपके कहने पर भी जहाँ आप कहेंगे वहाँ जाएँगे। इस तरह से लोगों के बीच में अपनी उपस्थिति बना के रखें, अपने आप को प्रेजेंट करते रहें, साफ सुथरा रहें और लोगों के बीच में साफ सुथरी छवि भी रखें। ये रहा नए प्रत्याशियों के लिए निःशुल्क सेवा भाव से, जन सेवा भाव से जुड़े रहने का तरीका। खैर, अब आते हैं दूसरे टॉपिक पर कि यदि आपके प्रधान, वर्तमान प्रधान से पूरा गाँव त्रस्त है, पूरे गाँव के लोग गालियाँ दे रहे हैं, पूरे गाँव के लोग उनकी थू थू करते हैं, तो ऐसे में आपके लिए बड़ा ही सुनहरा मौका हो सकता है। आप इसके लिए सर्वप्रथम अपने गाँव के सभी कार्यों का डेटा निकलवाइए। डेटा निकालेगा कौन, मिलेगा कहाँ से, वो भी आपको इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। पूरी की पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। देखिए, सीसी रोड निर्माण कार्य, इंटरलॉकिंग निर्माण कार्य, फिर सीसी रोड का मरम्मत का कार्य, फिर स्ट्रीट लाइट लगाना, स्ट्रीट लाइट लगा हुआ है तो उसका मरम्मत कराना, सोलर लाइट लगवाना, वो लगा हुआ है तो फिर उसकी मरम्मत कराना, सफ़ाई किट जगह जगह गाँव में रखवाना जगह जगह पर डस्टबिन रखवाना, प्राइमरी स्कूल में कायाकल्प करवाना, प्राइमरी स्कूल में टाइल्स लगवाना, प्राइमरी स्कूल के बाउंड्री वाल का काम, रीबोर का काम, नलकूप मरम्मत का कार्य, नए नलकूप लगवाने का कार्य, ये सारे प्रकार के कार्य गाँव में वर्तमान प्रधान द्वारा किए जा रहे होंगे और आपको इसमें से एक दो कार्य ही दिखाई दे रहे होंगे, बाकी सारे कार्य आपको नहीं दिखते होंगे। और ग्राम प्रधान को ये अधिकार है कि ये इन सारे कार्यों को करवाए और इन सारे कार्यों के नाम पर बिल वाउचर बना करके गवर्नमेंट को दिया जाता है और गवर्नमेंट से पैसे लिया जाता है और फिर उसको दिखाया जाता है कि हाँ हमने ये सारा कार्य करवा दिया और इसका खर्च इतना है और वो खर्च सीधा सीधा उनके जेब में चला जाता है। गाँव की जनता आँखों से प्रत्यक्ष रूप में क्या देखती है? सड़क देखती है, नाली निर्माण देखती है, खड़ंजा निर्माण देखती है, लेकिन उसको क्या पता कि पुराने खड़ंजा को ही इन्होंने रिपेयरिंग करवा दिया और पुराना सड़क ही रिपेयरिंग करा करके इन्होंने कागज़ में नया सड़क का निर्माण दिखा दिया। अब गाँव की जनता जब तक प्रूफ नहीं देखेगी, यदि आप प्रत्याशी हैं, जागरूक हैं, लोग आपका सम्मान करते हैं, आपके भरोसे लोग कुछ अपना कार्य करते हैं या आपके कहने पर कोई डिसीज़न लेते हैं या नहीं लेते हैं, तो आप अगर उनके बीच में ये सारे डेटा, ये सारे कागज़ लेकर जाएँगे गाँव की जनता के बीच में और दिखाएँगे कि देखिए यहाँ पर नाली निर्माण कार्य लिखा हुआ है इनके घर से उनके घर तक, लेकिन वर्तमान प्रधान ने वहाँ पे नाली नहीं बनवाया और नाली बनवाने के नाम पे पैसे निकाल लिया है। गाँव का विकास होना चाहिए, लेकिन इस तरह से तो गाँव का विनाश हो रहा है। जब आप जनता के बीच में इन सारे कागजों को दिखा दिखा करके आप बताएँगे, तब जनता आपको समझेगी कि आप काफ़ी पहुँच वाले व्यक्ति हैं, काफ़ी पकड़ वाले व्यक्ति हैं और आप उनसे बेहतर प्रत्याशी हैं। आप वर्तमान प्रधान से बेहतर काम कर सकते हैं। आपको कागजों की जानकारी है, आपकी पकड़ दूर तक है, आपकी पहुँच दूर तक है, आपकी सोच अच्छी है। जनता को बिना बताए ये सब जनता आपके बारे में ऐसा ही सोचने लगेगी। तब देखिए, आप ज़ीरो रुपए इन्वेस्ट करके भी जनता के बीच में हमेशा हीरो बने रहेंगे। नहीं एक नंबर के प्रत्याशी तो दो नंबर के प्रत्याशी के रूप में आप गिने और समझे जाएँगे। और जैसे ही चुनाव आएगा, उस वक्त आप कुछ और ऐसा करिश्मा करेंगे कि लोग आपको हमेशा अपनी ज़ुबान पर रखे रहेंगे, लोग हमेशा आपके पीठ पीछे आपकी तारीफों की चर्चा करते रहेंगे। और मैं समझता हूँ कि पिछले बार 2020-21 में जब चुनाव हुआ था 2021 के मार्च अप्रैल में चुनाव जब हुआ था, उस वक्त भी लोगों ने मेरी वीडियो देखा, उस हिसाब से काम किया, उस हिसाब से चुनाव लड़ा और उसी हिसाब से उनको जीत हासिल हुई।
अब तक लगभग 225 ग्राम प्रधान मेरे द्वारा, मेरे वीडियोस के द्वारा यह चुनावी लाभ पा चुके हैं। कुछ लोगों ने तो चुनाव बहुत अच्छे वोटों से जीता, कुछ लोगों ने बराबरी के आसपास में चुनाव जीता, कुछ लोग चुनाव हारे लेकिन उन्होंने भी तारीफ़ किया कि मेरी पहले गाँव में ऐसी छवि नहीं थी, मेरी पहले गाँव में ऐसा वोट नहीं मिलता था मुझे, लेकिन जब मैंने आपके बताए तरीके से काम किया तो मुझे काफ़ी वोट भी मिला, लोग मुझे काफ़ी सम्मान के नज़र से भी देखने लगे और मुझे भी गाँव में जाने का, कुछ दिखाने का, कुछ बात करने का, कुछ लोगों को अपने पास इकट्ठा करने का मौका मिला। कहते हैं ना कि गाँव में जब लेखपाल किसी के दरवाजे पे जाता, कोई कॉपी खोल के बैठता है तो आसपास के लोग ऑटोमेटिक उसके पास इकट्ठा होके भीड़ लगाते हैं। सोचते हैं कि कहीं मेरा नाम आया तो नहीं किसी योजना में, या कहीं मेरा नाम काटा तो नहीं जा रहा किसी योजना में। तो उसी तरीके से जब आप गाँव के विकास कार्यों का लेखा जोखा लेकर बैठेंगे अपने मोहल्ले में या, या अपने टोले पर या अपने गाँव में, तो लोग, कुछ लोग बिना बुलाए आपके पास भीड़ लगाएँगे, कहेंगे जरा देखिए नरेगा में मेरा नाम है कि नहीं, जरा देखिए आवास वाली लिस्ट में मेरा नाम है कि नहीं, जरा देखिए नरेगा में मेरे बेटे का नाम चल रहा कि नहीं। पड़ोसी का नाम भी चेक करवाएँगे, पड़ोसी को भी जाके बताएँगे तुम्हारा नाम नरेगा में है। तो नरेगा भी एक ऐसा विभाग है जिसमें खूब अच्छी खासी धांधली करने का मौका मिलता रहता है। लेकिन मैं समझता हूँ जो ईमानदार छवि के प्रधान होंगे वे ना तो नरेगा से किसी तरह का दो नंबर का काम करेंगे, ना ही पंद्रहवां वित्त से दो नंबर का काम करेंगे। वे जो भी काम करेंगे अच्छा काम करेंगे। ये वीडियो उन भ्रष्टाचारी, उन बेकार और बेवहियात प्रधानों को बुरा लग सकता है जो लोग इस तरह का कृत्य करते होंगे, लेकिन जो लोग अच्छा काम करते होंगे उनके लिए कोई दिक्कत नहीं। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखने वाले लोगों को मैं अपने दिल से बहुत धन्यवाद देता हूँ कि वे अपना समय दिए, मेरे को सुने, मेरी बातों का समर्थन करेंगे कि नहीं करेंगे ये उनके ऊपर मैं छोड़ता हूँ। लेकिन आने वाले समय में चुनाव पर आधारित, चुनाव जीतने से संबंधित या ग्राम प्रधान द्वारा किए गए कार्यों का लेखा जोखा निकालने से संबंधित हर तरह की बात होगी। और आपको अगर गांव के विकास कार्यों का या प्रधान द्वारा किए गए सभी कार्यों का डाटा चाहिए, लेखा जोखा चाहिए, जिसे आप गांव के लोगों को दिखा सकें, अपनी अच्छी छवि बना सकें, तो आप मुझे इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, बात कर सकते हैं और आपको उसका फ़ायदा मिल जाएगा। तो इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में।